अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने आपको नेचुरल और फ्री calcium बताए थे, लेकिन आज की वीडियो में आपके साथ मैं फ्री विटामिन शेयर करूंगा जो कि हमारे बर्ड्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपको जो विटामिन के Sourses बताऊंगा वो तमाम चीज़ें हमारे घर में अवेलेबल होती हैं और बिल्कुल वेस्ट होती हैं। लेकिन अगर आप मेरे तरीके से अपने बर्ड्स को इस्तेमाल करवाएंगे तो आपके बर्ड अच्छे से अच्छी breeding भी करेंगे और आपको बिल्कुल फ्री ये विटामिन मिलेंगे। तो टाइम को वेस्ट नहीं करते, स्टार्ट कर लेते हैं आज की वीडियो। तो फ्री विटामिन के Sourses तो मैं आपको बताने लगा हूँ, लेकिन पहले आप ये जान लें अगर आपके बर्ड में vitamins की कमी होगी तो आपके बर्ड्स को क्या नुकसान होगा और उसकी क्या निशानियाँ होती हैं। नंबर वन पर क्या होगा कि आपके बर्ड्स अंडे तो देंगे लेकिन उनमें से बच्चे नहीं निकलेंगे या बच्चों के निकलने की रेशो काफ़ी कम होगी, यानी कि आपके बर्ड इनफर्टाइल अंडे देंगे और बाज़ औक़ात हमारे बर्ड डेड शेल भी कर लेते हैं। और अगर परिंदे में विटामिन डी की कमी हो तो फीमेल को एग बाइंडिंग हो जाती है, जो कि काफ़ी बड़ा मसला है। नंबर दो पर यह हो सकता है कि आपके बर्ड्स के पर ख़राब हो जाएं। तो जो शौक़ के तौर पर परिंदों को रखते हैं उनकी ख्वाहिश होती है कि उनके बर्ड अच्छे से अच्छे नज़र आए, तो इसलिए अपने बर्ड्स को विटामिन लाजमी इस्तेमाल करवाएं तो आपके बर्ड्स के परों में शाइनिंग आएगी और वो काफ़ी खूबसूरत दिखेंगे। नंबर तीन पर अगर आपके बर्ड्स में vitamins की कमी होगी तो आपके बर्ड्स जो बच्चे होंगे वो काफ़ी कमज़ोर होंगे, यानी कि उनकी सर्वाइव रेशो काफ़ी कम होगी। बाज़ औक़ात बच्चे मटकी के अंदर मर जाते हैं और अक्सर दोस्तों के बच्चे जब थोड़े बड़े हो जाते हैं तो उनकी डेथ हो जाती है। इसलिए अपने बर्ड्स को विटामिन का इस्तेमाल लाजमी करवाएँ ताकि इस तरह का कोई भी मसला आपके साथ ना आए। और अक्सर जिन बर्ड्स के अंदर vitamins की कमी हो उनको बीमारी का असर ज़्यादा होता है, यानी कि उनकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत कम होती है और कोई भी बीमारी उनको ईज़िली इफेक्ट कर लेती है। तो इन सब चीज़ों के बाद आपको मैं लेके चलता हूँ कि कौन कौन से विटामिन के Sourses हैं और किस तरह से आपने उनको इस्तेमाल करवाना है। लेकिन उससे पहले
लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए।
तो इस फनी क्लिप के बाद अभी टॉपिक पर आते हैं। तो सबसे जो हमारी पहली चीज़ है वो है मोरिंगा, यानी जो स्वांजना का पौधा होता है वो हमारे बर्ड्स के लिए सबसे बेहतरीन विटामिन है और ये हमारे बर्ड्स के लिए एक आइडियल खुराक है। अगर आपके घर के आसपास इसका पौधा है तो आप काफ़ी खुशकिस्मत हैं, क्योंकि इसके अंदर vitamin A, vitamin B, vitamin C और ऐसी तमाम चीज़ें होती हैं जो कि हमारे बर्ड्स के लिए इंपॉर्टेंट हैं। और सबसे मज़े की बात कि इसके अंदर जो भी vitamins होते हैं, बाकी तमाम चीज़ें होती हैं, उनकी जो क्वान्टिटी होती है वो काफ़ी हाई होती है, क्योंकि इसके अंदर पालक से पच्चीस गुना ज़्यादा आयरन अवेलेबल होता है, दूध से सत्रह गुना ज़्यादा calcium होता है और केले से पंद्रह गुना ज़्यादा पोटाशियम अवेलेबल होता है। और अगर हम विटामिन ए की बात करें तो दस गाजरों से ज़्यादा इसके अंदर विटामिन ए होता है, यानी कि दस गाजरें एक तरफ और ये मोरिंगा का एक पौधा, ये एक जो होती है इसकी टहनी एक तरफ। और जो प्रोटीन होता है वो दही से नौ गुना ज़्यादा होता है। और सबसे लास्ट पे गर्मियों की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ विटामिन सी, यानी कि डेढ़ माल्टो के अंदर जो विटामिन सी होता है आप इजीली इससे ले सकते हैं।
तो ये आपके बर्ड्स के लिए एज अ फ्री विटामिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसका मैं आपको दरख्त दिखा रहा हूँ ताकि आपको इजीली अंदाज़ा हो जाए कि मोरिंगा का पौधा कैसा होता है। और मोरिंगा के इस्तेमाल पर एक कंप्लीट वीडियो मेरे चैनल पर अवेलेबल है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, चाहे तो आप देख सकते हैं। इसके बाद हमारी दूसरी चीज़ जो कि बिल्कुल ही फ्री है और वह है सब्जियों के छिलके, क्योंकि जितने विटामिन एक सब्ज़ी के छिलके में होते वो विटामिन उस पूरी सब्ज़ी में अवेलेबल नहीं होते। और पाकिस्तान और इंडिया में ये कल्चर है कि सब्ज़ी के छिलके उतार लिए जाते हैं, तो जो छिलके आपके घर में वेस्ट हों उनको अच्छी तरह वॉश करके अपने बर्ड्स को लाजमी दें। तो इनके इस्तेमाल से आपके बर्ड्स को काफ़ी फ़ायदा होगा, आपके बर्ड्स के जिस्म में कभी विटामिन की कमी नहीं आएगी और आपके बर्ड जो अंडे देंगे तमाम के तमाम अंडों से बच्चे निकलेंगे। तो जब कभी आपके घर में सब्ज़ी है उसके छिलके अपने बर्ड्स को लाजमी दें। अगर आप चाहें तो सब्ज़ी को कद्दूकश करके अपने बर्ड्स को यूज़ करवा सकते हैं, तो उसको भी हमारे बर्ड्स काफ़ी शौक़ से खाते हैं। लेकिन अगर हम विटामिन की बात करें तो छिलकों के अंदर विटामिन होता है, उसका मुकाबला सब्ज़ी नहीं कर सकती। नंबर तीन पर आता है रॉक साल्ट, यानी कि जो Lahori namak होता है वो भी हमारे बर्ड्स के लिए एक नेचुरल विटामिन है और इसके अंदर आयोडीन और बाकी तमाम ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि हमारे बर्ड्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो इस नमक के पत्थर में जो जो चीज़ें होती हैं, जो जो विटामिन होते हैं, वो हमारे बर्ड्स को काफ़ी कम क्वांटिटी में इस्तेमाल होते हैं, लेकिन फिर भी अपने बर्ड्स के केज में ये नमक का पत्थर लाजमी रखें। इससे आपके बर्ड्स को एक तो आयोडीन मिलेगा और दूसरा उनका हाजमा बिल्कुल दुरुस्त रहेगा, जिससे होगा क्या कि वो जो भी खुराक खाएंगे, जो भी आप उनको बाकी विटामिन देंगे, उनका असर उनके ऊपर अच्छे से अच्छा होगा। और पाकिस्तान में आपको ये नमक का पत्थर बिल्कुल फ्री में मिल सकता है, जबकि इंडिया वाली साइड मैंने सुना है कि थोड़ा सा महंगा है। तो अगर आपको ये नहीं मिल सकता तो आप काले नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी हमारे बर्ड्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चौथे नंबर पर आती है एलोवेरा, क्योंकि एलोवेरा भी हमारे बर्ड्स के लिए एज अ विटामिन काम करती है और आप एलोवेरा के फ़ायदे अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो 10 दिन में एक बार अपने बर्ड्स को एलोवेरा लाजमी इस्तेमाल करवाएं। अगर हम तरीका इस्तेमाल की बात करें तो आपने तकरीबन डेढ़ दो इंच का इसका टुकड़ा काट लेना है और इसका जो लिक्विड होता है एक लीटर पानी के अंदर डाल के अच्छी तरह मिक्स कर लें। ये पानी अपने बर्ड्स को 10 दिन के बाद इस्तेमाल करवाया करें तो आपके बर्ड्स को काफ़ी फ़ायदा होगा। एक तो उनका मैदा वाश हो जाएगा और दूसरा तमाम किस्म के नेचुरल विटामिन और जो भी मिनरल्स होते हैं उनको मिल जाएंगे। तो जो एलोवेरा होती है अपने बर्ड्स को ज़रूर इस्तेमाल करवाएं और डेढ़ दो इंच का टुकड़ा आपको बहुत महंगा नहीं मिलेगा। अगर आपके घर में इसका पौधा अवेलेबल हो तो आप बिल्कुल फ्री में ले सकते हैं और नर्सरी से आपको डेढ़ दो सौ रुपये का इसका काफ़ी अच्छा पौधा मिल जाएगा, जो कि आप काफ़ी लंबे टाइम तक अपने बर्ड्स के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हमारी पांचवी चीज़ जो कि है पालक, क्योंकि पालक के अंदर आयरन, मैग्नीशियम और काफ़ी सारे विटामिन होते हैं जो कि हमारे बर्ड्स की breeding के लिए काफ़ी अच्छे हैं। और ख़ास तौर पर जो पालक है वो हमारे बर्ड्स का breeding मूड चेंज करती है, जिससे काफ़ी चांसेस हैं कि आपके बर्ड जल्दी breeding करना स्टार्ट कर दें। तो हफ्ते में एक बार अपने बर्ड्स को पालक लाजमी दें, लेकिन गर्मियों के दिनों में कोशिश करें कि इसके साथ आप धनिया मिक्स कर लें ताकि जो गर्म तासीर है उसका नुकसान हमारे बर्ड्स को कम से कम हो।
बाकी हफ्ते में एक बार पालक देने का कोई नुकसान नहीं है, लेकिन गर्मी के मौसम में अपने बर्ड्स को ज़्यादा इस्तेमाल ना करवाएं, वरना आपके बर्ड्स को फ़ायदे के बजाय नुकसान भी हो सकता है। तो ये कुछ Sourses है जो कि Vitamins के तकरीबन बिल्कुल फ्री हैं। इनमें से एक दो चीज़ें हैं जो कि आपको बिल्कुल सस्ते में मिल सकती हैं, बाकी तमाम की तमाम चीज़ें बिल्कुल फ्री हैं। तो मैंने आपको Vitamins के काफ़ी सारे फ्री Sourses बता दिए, लेकिन अभी भी काफ़ी Sourses बाकी हैं जो कि बिल्कुल सस्ते और तकरीबन फ्री हैं। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि एक और video आपके लिए लेकर आऊँ। तो आपने इस video को लाइक और शेयर लाजमी करना है। तो अगर आपने फ्री calcium देखना है तो आप लेफ्ट वाली video क्लिक कर लें, जबकि राइट साइड पे आपको मेरी मोस्ट रिसेंट video शो हो रही है। और दरमियान वाले बटन से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली video में, दो मिनट लाजमी याद रखिएगा। और हाँ, कमेंट लाजमी करेंगे कौन कौन video पूरी देखता है और कौन कौन स्टार्ट में छोड़ जाता है।